Hello students, welcome to the class. आज हम डिस्कस करेंगे basic accounting term से रिलेटेड एमसीक्यूज और ये हम डिस्कस कर रहे हैं ESIC deputy director exam के लिए, ठीक है, या अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिसमें accounting का बेसिक पूछा जाना है उसके लिए ये बहुत यूजफुल रहने वाले हैं। तो आज प्रिंसिपल ऑफ accounting जो हमारा टॉपिक है उसमें हमने बेसिक बातें करनी है, मतलब जो इंट्रोडक्शन है बिल्कुल स्टार्टिंग का, उससे रिलेटेड एमसीक्यूज हम आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे साथ जुड़े हैं तो यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें ज्वाइन करिए हमारे साथ Telegram Channel पे। और अगर आप ESI के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो हमारी वेबसाइट पे जाइए और बाय कोर्सेज पे क्लिक करने के बाद ESI में जाके एनरोल कर लीजिए, ठीक है। चलें आज के पहले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस और इंट्रोडक्शन क्वेश्चंस हमने उठाए हैं आज बेसिक ऑफ accounting से या प्रिंसिपल ऑफ accounting से। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? फर्स्ट क्वेश्चन है arrange the following steps of accounting as a process of information. तो हमारे से स्टेप्स ऑफ accounting हमें बताने हैं। फर्स्ट क्या दे रखा है? Communicating, summarising, classifying, analysing and interpretation. मतलब जो हमारा प्रोसेस है accounting का, उसमें कौन हमारा पहले आता है और कौन बाद में आता है, वो हमें डिस्कस करना है इस क्वेश्चन में, मतलब वो हमें अरेंज करना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। चलें देखो पहले एक बार सारे स्टेप्स देख लें हम। तो सबसे पहले हमारे पास क्या आता है? आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन किसका? बिजनेस ट्रांजैक्शंस का। सबसे पहले हम यही करते हैं कि जो भी ट्रांजैक्शंस होती हैं उन्हें हम क्लासिफाई करते हैं कि यार वो बिजनेस ट्रांजैक्शंस हैं या नहीं है। लेट सपोज अगर मेरी कोई कंपनी है और उसमें एक एम्प्लॉय ने अपने पर्सनली कार खरीदी पर्सनल यूज के लिए, तो क्या वो एक बिजनेस ट्रांजैक्शन है? बिल्कुल नहीं है। तो हम आइडेंटिफाई करेंगे कि उसका हमारे से कोई लेन देन नहीं है। या मैंने पर्सनल एक्सपेंस पे, पर्सनल लेवल पे बिना बिजनेस के पैसे यूज करे, मैंने कोई अपने घर का मटेरियल खरीदा, तो वो हमारी बिजनेस ट्रांजैक्शन नहीं है। तो फर्स्ट स्टेप हमारा accounting का क्या होता है? Identification of business transaction. जब हमारी बिजनेस ट्रांजैक्शन आइडेंटिफाई हो जाती है, नेक्स्ट वर्क क्या करते हैं हम? मेजरमेंट। मेजरमेंट मतलब क्या? हर एक ट्रांजैक्शन को मनी की टर्म्स में लिखना, और हमारे यहाँ पे इंडियन में क्या हो गया, मतलब रुपीस में लिखना। जैसे अगर हमने बोला परचेज ऑफ बिल्डिंग, तो हम ये नहीं लिखेंगे कि भाई परचेज ऑफ बिल्डिंग, हमें पता होना चाहिए कि हमने कितनी अमाउंट की बिल्डिंग लिखी। तो हम क्या करेंगे, बिल्डिंग को रिकॉर्ड करेंगे कि हाँ बिल्डिंग परचेज हुई है 5 लाख रुपीस की। तो सारी हम मेजरमेंट करेंगे ट्रांजैक्शंस की मॉनेटरी टर्म में, ताकि एक चीज हमें दिख सके। देखो अगर मैं तुमसे पूछूं ये क्यों जरूरी है, अगर फ्यूचर में मेरे को देखना हो कंपनी के पास कितने एसेट्स हैं, मान लो अगर हमने मेजरमेंट नहीं कर रखा मनी में, तो कैसे रिकॉर्ड होगा भाई? 2 बिल्डिंग्स हैं, 4 मशीनरी हैं, 5 चेयर्स हैं, तो कितना डिफिकल्ट हो जाएगा अगर बहुत सारे एसेट्स हो जाएंगे। वहीं अगर मैंने मनी में मेजर कर रखा होगा तो होगा क्या कि भाई लेट सपोज 5 करोड़ के एसेट्स पड़े हैं जिसमें अलग अलग चीजें हैं, तो मेजरमेंट ऑफ मनी, और इसमें एक पॉइंट का और ध्यान रखना है, जो ट्रांजैक्शंस को हम मनी में कन्वर्ट नहीं कर सकते वो हमारी रिकॉर्ड नहीं होती। लेट सपोज मैंने मैनेजर हायर किया जिसकी बहुत ही हाई क्वालिफाइड नॉलेज है। अब जब मैंने मैनेजर हायर करा उसको मैं कन्वर्ट नहीं कर सकता मनी टर्म में। हाँ, उसकी जो सैलरी पेमेंट होगी वो हमारी रिकॉर्ड होगी, लेकिन हायरिंग का जो प्रोसेस है वो रिकॉर्ड नहीं होगा। ठीक है, जोन सी ट्रांजैक्शंस हमारी मनी टर्म में नहीं होंगी तो उन्हें हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे। तो नेक्स्ट काम क्या आता है, जोन ट्रांजैक्शन हमने मेजर कर लिया कि भाई जो हमारी मनी टर्म्स में कन्वर्ट हो रही हैं उनको हम क्या कर, क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। और रिकॉर्ड कहाँ करते हैं हम, जर्नल में। तो जर्नल एंट्रीज पास करेंगे हर एक ट्रांजैक्शन को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, मतलब डे टू डे वाइज हम रिकॉर्ड करेंगे। ठीक है, फर्स्ट स्टेप क्या हो गया, आइडेंटिफाई करी बिजनेस ट्रांजैक्शन, उसके बाद मेजर करा मनी टर्म्स में, फिर रिकॉर्ड करा। रिकॉर्ड के बाद हमारा नेक्स्ट काम क्या होता है, क्लासीफाई करना। क्लासीफाई मतलब लेजर प्रिपेयर करना। लेजर प्रिपेयर करना मतलब क्या, पूरे साल जोन जोन सी लेट सपोज हमने परचेजेस करी है उसको एक जगह रखना। लेट सपोज किसी को मैं सेल करता हूँ या क्रेडिट पे राम से मटेरियल लिया मैंने, तो राम का पूरा अकाउंट को क्लासीफाई करना कि हाँ भाई राम को कितनी पेमेंट करनी है, कि अलग-अलग डेट्स पे उसको उससे इतना इतना मटेरियल लिया है। That is our ledger. Last step क्या आता है हमारा, मतलब नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, समराइजिंग। समराइजिंग क्या होता है, जो हमने लेजर क्रिएट किया उससे हमें समराइज करना। समराइज कैसे करते हैं हम, ट्रायल बैलेंस क्रिएट करते हैं, profit and loss account create करते हैं और बैलेंस शीट क्रिएट करते हैं। ठीक है, फिर लास्ट काम, उससे नेक्स्ट काम क्या आता है हमारा, एनालाइजिंग एंड इंटरप्रिटेशन। जो हमने इंफॉर्मेशन इकट्ठी करी उसको एनालाइज करना। एनालाइज करना मतलब देखना कि क्या हमारे प्रॉफिट्स बढ़े हैं या कम हुए हैं, क्या हमारा जो पोजीशन है वो अच्छी है या बेकार है। तो उसका हम वो कैसे करते हैं, हम उसके लिए रेशियो एनालिसिस का इस्तेमाल करते हैं, है ना, रेशियो एनालिसिस का इस्तेमाल करते हैं। और लास्ट में क्या करते हैं हम, लास्ट में करते हैं कम्युनिकेटिंग। या कम्युनिकेटिंग में क्या है कि जिस जिसको वो इंफॉर्मेशन चाहिए उस उसको वो देते हैं। लेट सपोज कोई इन्वेस्टर है, उनको हम प्रोवाइड करते हैं वेबसाइट्स में अपनी रिपोर्ट्स, तो वो कहाँ से बनती हैं, जो हमने पूरा ये समराइजिंग करी, एनालाइजिंग करी, वो सारी रिपोर्ट्स हमारी वेबसाइट पे अपलोड होती हैं। ठीक है, गवर्नमेंट को टैक्स के लिए कोई डॉक्यूमेंट चाहिए, वो कहाँ से अवेलेबल होता है, जो हमने प्रिपेयर किया ऊपर। तो जो अपनी हमने प्रिपेयर करे हैं स्टेटमेंट्स, उन सबको प्रोवाइड करना जिन जिनको चाहिए हो। तो ये हमारा पूरा सब स्टेप होता है accounting में, identification, measurement, recording, classifying, summarising, analysing and interpretation. और मैं accounting साइकिल की बात करूं तो यही हमारा accounting साइकिल होता है कि भाई ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करी, ट्रांजैक्शन देखने के बाद उसे जर्नल में डाला, जर्नल से लेजर में, लेजर से ट्रायल बैलेंस में, ट्रायल बैलेंस के बाद फाइनल अकाउंट्स बनाए, फाइनल अकाउंट्स के बाद फिर ट्रांजैक्शन करी। मतलब जैसे फाइनल अकाउंट्स बनते रहेंगे फिर ट्रांजैक्शन, फिर जर्नल, फिर लेजर। ये सर्कल कंपनी का जब तक कंपनी खत्म नहीं होती चलता रहेगा।
ठीक है, ये हमारा प्रोसेस था। चलिए अब एमसीक्यू पे, एमसीक्यू कह रहा था स्टेप्स में रिकॉर्ड, रिकॉर्ड करना है। तो सबसे पहले हमारा क्या आ जाएगा, क्लासीफाई करना। मतलब क्लासीफाई में हमने क्या करा था, लेजर क्रिएट करना, है ना। लेजर के बाद समराइजिंग, जो हमारे trial balance, balance sheet, profit and loss हो गए थे। फिर एनालाइजिंग एंड इंटरप्रिटेशन, जो हमारा रेशियो एनालिसिस हो गया था, और कम्युनिकेटिंग मतलब जिस जिसको वो इन्फॉर्मेशन चाहिए उन्हें प्रोवाइड करना। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, थ्री। थ्री के बाद हमारा क्या आ रहा है, समराइजिंग टू, टू के बाद हमारा क्या आ रहा है, एनालाइजिंग एंड इंटरप्रिटेशन, जो कि है हमारा फोर, और लास्ट में हमारा क्या आ रहा है, वन। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नहीं पहले थर्ड था, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा option number B, third, second, fourth and first. समझ आया? फुल डिटेल में मैंने पूरा accounting प्रोसेस आपके साथ डिस्कस किया। कोई डाउट हो तो आप हम मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हो, मैं नेक्स्ट सेशन में उसे और डिटेल में डिस्कस कर लूंगा आपके साथ। चले नेक्स्ट क्वेश्चन में एमसीक्यूज में सिर्फ मेरे को सुनते नहीं रहना, आपको क्या करना है, साथ साथ खुद भी ट्राई करना है। अगर आपको आंसर आता है तो एक कॉपी पेन पे लिख लीजिए और चेक करिए। तो मैं आज फाइव क्वेश्चंस कराऊंगा, तो आपको चेक करना कि आपके फाइव में से कितने सही होते हैं। बहुत ही बेसिक लेवल के क्वेश्चंस हैं, अगर ये आपके अभी सही नहीं हो रहे तो आपको ज़्यादा मेहनत की जरूरत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following event is or are not recorded in the books of business. इनमें से कौन सी ट्रांजैक्शन हमारी बिजनेस की बुक्स में नहीं लिखी जाएंगी, मतलब किन की एंट्रीज हमारी जर्नल में नहीं पास होंगी। तो कौन कौन सी ट्रांजैक्शंस हैं, significant monetary event after the balance sheet date, death of a CEO, government investigation into a pricing policies of a business, both B and C, all the above. तो बेसिकली तीन ट्रांजैक्शंस हैं हमारे पास। पहली क्या है, significant monetary event after the balance sheet date, मतलब बैलेंस शीट जब प्रिपेयर हो गई कंपनी की, उसके बाद कोई मॉनेटरी इवेंट हुआ, मतलब जिसमें कैश इन्वॉल्व था, क्या वो रिकॉर्ड होगा या नहीं होगा? सर बिल्कुल रिकॉर्ड होगा। अगर वो फ्यूचर डेट का तो फ्यूचर टाइम पे रिकॉर्ड होगा, अगर वो बैक डेट का तो उसकी एडजस्टमेंट्स पास करेंगे हम। तो मॉनेटरी आइटम में जब कन्वर्ट हो रही है, जब हमने अभी पीछे पढ़ा कि अगर मॉनेटरी में कन्वर्ट हो रही है और वो बिजनेस ट्रांजेक्शन है तो वो ऑब्वियस है रिकॉर्ड होगी, चाहे वो जिस मर्जी डेट को हो। देखो बैलेंस शीट एक बार प्रिपेयर कर लीजिए, नहीं कि उसके बाद हम रिकॉर्ड करना छोड़ देंगे, या तो फ्यूचर पीरियड के लिए रिकॉर्ड करेंगे या एडजस्टमेंट्स रिकॉर्ड करेंगे। तो वो सर्कल अभी बताया था ना, accounting सर्कल, वो तो चलता ही रहेगा हमारा। बैलेंस शीट बनाई, फिर जर्नल, फिर लेजर, फिर बैलेंस शीट, फिर जर्नल लेजर। फिर नेक्स्ट क्या है हमारा, डेथ ऑफ अ सीईओ, मतलब कंपनी के जो एम्प्लॉय है क्या वो रिकॉर्ड की डेथ रिकॉर्ड होगी या नहीं होगी सीईओ की? बिल्कुल नहीं रिकॉर्ड होगी। क्यों? हम इसे मॉनेटरी में कन्वर्ट नहीं कर सकते। मैं ये नहीं कह सकता सीईओ एक्सपायर हुआ, कंपनी को पाँच लाख का नुकसान हुआ या पाँच लाख का दुख हुआ, तो ये हमारा रिकॉर्ड नहीं होगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्या है हमारा, government investigation into a pricing policy of a business. तो गवर्नमेंट ने इन्वेस्टिगेशन लगाई कि हमारी प्राइसिंग पॉलिसी कैसी है। देखो अब यहाँ पे देखने में लग रहा है कि प्राइस की बात कर रही है तो रुपीज इन्वॉल्व है, लेकिन बेसिकली इस ट्रांजैक्शन में हो क्या रहा है, गवर्नमेंट सिर्फ इन्वेस्टिगेशन कर रही है। मतलब गवर्नमेंट ने हमारे डॉक्यूमेंट्स मांगे होंगे, अगर मांगे होंगे कुछ, तो उसमें हमारा कोई मॉनेटरी वो तो इन्वॉल्वमेंट हुई नहीं। ज़्यादा से ज़्यादा क्या हुआ, max to max government takes us some documents, तो ये भी हमारी रिकॉर्ड बिल्कुल नहीं होगी। तो हमारी कौन कौन सी नहीं रिकॉर्ड होंगी, हमसे not recorded पूछा गया है, तो बी और सी हो गया, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। So the next question is, दो स्टेटमेंट्स दे रखी हैं हमें, we have to show that which are correct और which are incorrect. तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, statement number one, number one is book keeping is a systematic comprehensive recording of financial transactions और statements of business that includes storing, retiring, uh, retiring, summarizing, presenting the information in the form of reports and their analysis. और स्टेटमेंट नंबर टू क्या है, book keeping includes identification and recording of transaction. तो हमें दो स्टेटमेंट्स दे रखी हैं। देखो पहले तो हम इन टर्म्स को समझ लें। तीन टर्म्स होती हैं हमारी टोटल, क्या, बुक कीपिंग, accounting और अकाउंटेंसी। कौन कौन सी टर्म होती है, बुक कीपिंग, accounting और अकाउंटेंसी। देखो जो हमने ये प्रोसेस पढ़ा ना, इस प्रोसेस में जो ये ऊपर वाला काम है, इसमें हम क्या कर रहे हैं, कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगा रहे, सिर्फ रिकॉर्ड कर रहे हैं, है ना। तो इस चारों कामों को हम क्या कहते हैं, देते हैं बुक कीपिंग। जो हमारा समराइजिंग, एनालाइजिंग और इंटरप्रिटेशन वाला काम होता है, जिसमें माइंड लगता है हमारा, वो हमारा क्या कहलाता है, accounting. तो जो डे टू डे वर्क होता है, जिसमें हम रिकॉर्ड करते हैं, लेजर में पोस्टिंग करते हैं, जर्नल डालते हैं, वो हमारा कहलाता है बुक कीपिंग। और जो समराइजिंग और रिकॉर्ड इंटरप्रिटेशन वाला वर्क होता है, वो कहलाता है हमारा रिकॉर्डिंग। ठीक है, और अकाउंटेंसी क्या होता है, जो प्रिंसिपल्स फॉर्मुलेट होते हैं हमारे, जो बॉडी ऑफ नॉलेज यूज होती है पूरी अकाउंटें-, accounting में, बुक कीपिंग में और accounting में, वो हमारी कहलाती है अकाउंटेंसी। तो ये तीन बेसिक टर्म्स हैं, इनके बीच का डिफरेंस भी आपको पता होना चाहिए। अब जो बिग बुक कीपिंग वाला काम होता है वो कौन करता है, वो जूनियर स्टाफ करता है, जो हमारे अकाउंटेंट्स वगैरह हो जाते हैं। और जो हमारा accounting वाला, एनालाइजिंग वाला पार्ट है, समराइजिंग वाला पार्ट है, कंक्लूजन्स निकालने वाला पार्ट है, वो कौन करता है, वो करता है हमारा कोई सीनियर स्टाफ या फिर जो हमारे सीए वगैरह हो गए। ठीक है, अब अपनी स्टेटमेंट्स पे वापसी हैं। क्या क्वेश्चन है हमारा, स्टेटमेंट नंबर वन में बोला गया है कि बुक कीपिंग होता है हमारा सिस्टमेटिक कॉम्प्रिहेंसिव रिकॉर्डिंग होता है, बिल्कुल ठीक, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस का, include storing, retiring, summarising and presentation of information in the form of reports and their analysis. क्या हमारा एनालिसिस होता है बुक कीपिंग में? बिल्कुल नहीं होता। तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। ये हमारा accounting में होता है एनालिसिस वाला पार्ट।
नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है? Book keeping includes identification and recording of transaction. तो सेकंड स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल करेक्ट है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, statement number 1 is correct and statement 2 is incorrect. चलें आगे, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा फोर्थ क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। Internal users of accounting information are management, potential investors, creditors, employees. तो यूजर्स ऑफ accounting इंफॉर्मेशन कौन-कौन से होते हैं हमारे, कौन-कौन यूज करता है हमारी accounting इंफॉर्मेशन को? जो हमने रिपोर्ट्स बनाई, बैलेंस शीट्स बनाई, जो हमने ट्रायल बैलेंस बनाए, जो एनालिसिस किया, उनको यूज कौन-कौन करता है? दो तरह के लोग होते हैं, दैट आर इंटरनल यूजर्स और external users. Internal users which belongs to the organisation like management, owners और employees, that are called internal users. और अदर कौन से हो जाएंगे? External users which do not belong to the organisation like investors, creditors, customers, government agencies, public. ठीक है, तो हमारे से क्या क्या पूछा गया है? इंटरनल यूजर्स। तो इंटरनल यूजर्स में कौन कौन आ जाएंगे? मैनेजमेंट आ जाएंगे और हमारे एम्प्लॉयज आ जाएंगे। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number B, 1 and 4। देखो पोटेंशियल इन्वेस्टर्स का मतलब क्या होता है? Potential investors are those investors which are interested in investing, मतलब in future they will be interested, right now they are not invested any amount in our business. वो फ्यूचर में कर सकते हैं, वो सोच रहे हैं कि हम इस बिजनेस में इन्वेस्ट करें, वो पोटेंशियल इन्वेस्टर्स होते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1 एंड 4। चलें, that's last question for a day. तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या है? If accounting information is based on facts and it is verifiable by documents, it has a quality of relevance, reliability, understandability और कंपेरेबिलिटी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है हमारा, किससे रिलेटेड है ये? ऑब्जेक्टिव्स या फिर हमारे वो जो accounting के प्रिंट वो हो गए जो हमें क्वालिटी देते हैं। तो जब हम बात कर रहे हैं इनकी रेलेवेंस की, रेलेवेंस का मतलब क्या होता है कि कोई चीज, कोई आइटम हमारे लिए इंपॉर्टेंट कितनी है, कितनी रेलिवेंट है, है ना। अगर मैं किसी डॉक्यूमेंट की बात करूं, कितना इंपॉर्टेंट है वो बताता है रेलिवेंट। तो रेलिवेंट में हमारा accounting इंफॉर्मेशन में क्या है कि जब हम accounting इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हो, वो रेलिवेंट कब होगी? जब वो प्रेजेंट डेट से रिलेटेड होगी। लेट सपोज आपने मुझसे बैलेंस शीट मांगी कंपनी की आज, और मैंने आपको बैलेंस शीट दे दी 2012 की उठा के। आपने बैलेंस शीट मांगी, मैंने बैलेंस शीट दे दी 2012 की उठा के। क्या वो 2012 की बैलेंस शीट आपके लिए रेलिवेंट है? बिल्कुल रेलिवेंट नहीं है। क्यों रेलिवेंट नहीं है? उसके बेसिस पे आप आज डिसीजन मेकिंग नहीं कर सकते। ठीक है, मान लो कंपनी अपने फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स चार-चार साल बाद शो कर रही है, तो उसकी रेलेवेंस खत्म हो जाएगी। तो accounting इंफॉर्मेशन तब तक रेलिवेंट है जब वो आज के हमारे डिसीजन मेकिंग में हेल्प कर सके। फिर नेक्स्ट आता है रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी का मतलब क्या है? जिस पे हम ट्रस्ट कर सकें।
ट्रस्ट कर सके मतलब हाँ जो हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी गई है वो बिल्कुल ट्रू एंड फेयर है। नेक्स्ट होता है अंडरस्टैंडेबिलिटी। अंडरस्टैंडेबिलिटी क्या हो गया, क्या वो इजीली हमारी इंफॉर्मेशन है हम उसे इजीली अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं। क्या पता वो इतना कॉम्प्रिहेंसिव हमने accounting इन्फॉर्मेशन बना दी, अपनी जो इन्फॉर्मेशन है इतनी डिफिकल्ट बना दी कि उसे कोई अंडरस्टैंड ही नहीं कर पा रहा, तो उसका भी कोई फायदा नहीं रहेगा। लास्ट आता है हमारा कंपेरेबिलिटी। कंपेरेबिलिटी क्या होता है कि हम अपनी accounting इंफॉर्मेशन को दूसरों के साथ कंपेयर कर सकें, तभी तो हमारे accounting स्टैंडर्ड्स बने हुए हैं ताकि ऑल ओवर वर्ल्ड या ऑल ओवर इंडिया हम बात करें सेम ही अकाउंट्स दिखे और हम इजीली कंपेयर कर सकें एक कंपनी को दूसरी कंपनी के साथ। ठीक है, अब अपने क्वेश्चन पे वापसी आओ। अपने क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है कि जो इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑन फैक्ट्स है और जिसे हम वेरीफाई कर सकें डॉक्यूमेंट्स के साथ। जब हम किसी चीज को वेरीफाई कर सकते हैं डॉक्यूमेंट्स के साथ तो उस पर हमारे को क्या आता है, ट्रस्ट आता है, हम उस पर बिलीव कर सकते हैं। तो हम क्या हो जाते हैं, उस पर रिलायबल होते हैं कि हाँ ये सच है, ये ट्रू एंड फेयर पोजीशन दिखा रहा है। कंपनी ने दिखा बोला हुआ है अपनी accounting इंफॉर्मेशन में कि उन्होंने सेल्स करी है लेट सपोज वन करोड़ रुपीस की, और उसकी कंपनी के पास उस चीज के डॉक्यूमेंट्स भी हैं, इनवॉइसेस भी हैं, सेल्स रिसिप्ट्स भी हैं, तो वो क्या हो जाएगा हमारा कि हम रिलायबल होंगे कि हाँ भाई जो कंपनी वन करोड़ रुपीस का क्लेम कर रही है सेल्स का, उसे हम वेरीफाई कर पा रहे हैं, हम श्योर हैं कंपनी कुछ झूठ नहीं बोल रही। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलें अब ये लास्ट क्वेश्चन बहुत ही इजीएस्ट है, आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे देना है। क्या क्वेश्चन है, accounting is an art, science या आर्ट एंड साइंस बोथ या नन ऑफ द अबव। अब कई बच्चे तो सोच रहे होंगे कॉमर्स ऑप्शन दीजिए, कॉमर्स में पढ़ते हैं हम, तो ढूंढो इसका आंसर और कमेंट बॉक्स पे दो। accounting हमारा आर्ट है, साइंस है, बोथ है या नन ऑफ द अबव है। ठीक है, अगली बार हम फिर मिलेंगे थर्सडे को at the two P M live session पे। आज कुछ टेक्निकल इश्यूज के कारण नहीं हो पाया, लेकिन नेक्स्ट टाइम से पक्का रहेगा। ठीक है, आप अपने डाउट्स कमेंट्स बॉक्स पे डाल सकते हैं। Don't forget to like. Bye bye, take care, see you soon.